आज इस वीडियो में आपसे बेबी रबर प्लांट के बारे में डिसकस करूंगी इसको पेपरोमिया भी कहते है जो ग्रीन वाला है पेपरोमिया ग्रीन इसको बेबी रबर प्लांट करें दूसरा वाला जो है न करते है तो फ्रेंच नол go programme लिट्धि वि Chuck कहते हैं तो इन प्लांट्स को आप आ भॉर वोट्र बिलकुल नहीं करना है वह उत दोग आपो तो अब तरह लिएक यह को लिवسم के नर ल गॉट्ग रोटी साथν चाने nostalgia या 8-10 days में एक बार वाटर करती हूं और जब भी वाटर करने के पहले मैं top surface soil देखती हूं जब मिटी अच्छे से सुल जाने के बाद ही मैं इसको वाट्रिं करती हूं यह प्लैंट दिखने में बहुत beautiful रहता है इसका variegated तो और ज्यादा beautiful लगता है मुझे कि इसके जो leaves अगर आप देखे तो इसमें dark green या olive green color रहता है और इसको corner में border में आपको cream color के lines रहते हैं मैं बाद से दिखाती हूं तो इसके leaves जो हे काफी shiny रहते हैं वैक्सी रहते हैं तिक भी रहते हैं तो आप इस पे dust भी जमा हो जाता है जब आप इसको indoor रखते हो तो आपको क्या करना है इसको tissue paper से या cotton pad लेकर भी आप इसको clean कर स रखते हो so that इसका photosynthesis process अच्छे से चले and plant भी healthy रहे तो मैं इन plants को मैं indoor रखती हूं जहां पे bright indirect sunlight इसको मिल जाता है लाइक मैं इसको window के पास रखती हूं तो इसको bright indirect sunlight में आपको रखना है इसको direct sunlight में नहीं रखना है direct sunlight में रखने से इसके leaves बन हो जाते हैं और इस plant धीरे-धीरे घराब होने लगता है फ्रेंड्स आप देख सकते हूं मैं इन plants को hall में रखी थी जहां पे window से bright light मिलता है तो एसे जगाँ आप इसको रखे तो यह अच्छे से grow करेंगे और healthy भी रहेंगे समर में यह plant आप completely shaded area में रख दीजिए जहां पे आपको like indirect bright light मिले और winter season में आपको सिर्फ ऐचीज भ्यान रखना है अगर आपके हम पे frosting या fog जादा है तो आप इसको बाहर मत रखिए और winter में आप इसको सुबो की sunlight दे सकते हो सुबो के sunlight डारेक लाइट में रख सकते हो ब समर में बिल्कुल नहीं रखना है तो मैं क्या करती हूं जब winter season रहता है तो इसको थोड़ा बहुत morning sunlight वान नवर कर दे देती हूं और उसके बाद में इसको वापस indoor shift कर देती हूं या shaded area में रख देती हूं जहां पे bright light इसको में सके अब भी हम इसको soil requirement के बार में बात करें इसको well-drained soil ज्यादा अच्छा लगता है तो आप क्या कर सकते हो आप coco peat, vermicompost या घर में बना हुआ compost and sand ये तीनों mixer बना के soil mixer बना के आप इसको इसमें reporting कर सकते हो ये soil mixer में तो general क्या कर सकते हो कि आप 40% coco peat लीजिए 40% vermicompost लीजिए या घर का बना हुआ खाग भी चल ज और 20% sand लीजिए तो ये तीनों mixer में आप इसको reporting कीजिए तो एंड इसके roots इतने deep नहीं रहते तो इसको आप shallow pot में रखे जितना ज्यादा आप pot लेंगे इतना ज्यादा उसमें मिटी सौगी बन जाएंगा तो फिर उसमें water रहेगा तो roots rot होने के chances रहते तो आप shallow pots में इसक इसे चल जाएंगे तो मैं अभी इसका आपको price भी बताती हूं friends ये जो green वाला है ये मैंने 90 rupees में लिया था and with pot मिल गया था मुझे मैंने इसको reporting भी नहीं किया है और ये जो है ये मैं पॉली बैग में लेकर रहे थी ये 30 rupees में मिला था मुझे और मैंने इसको इसमें रिपॉटिं किया है सेम सॉइल मिक्शर यूज करके और ये जो pot आप देख सकते हो ये मैंने घर पे बनाया है इस जीट रोप से मैंने इस pot डेकोरिट किया है तो ये मैं इंडोर में रखती हूं तो उसलिए मैंने इसको इस pot में रखा हुआ है जब भी आप इसको रिपॉर्टिंग करना चाह रहे तो आप अभी मत कीजिए winter season में winter season के बाद कीजिए तो मैं जब भी इसको रिपॉर्टिंग करूंगी तो मैं इससे ज्यादा बड़ा गमना नहीं इसको रिपॉर्टिंग कर दोंगी और अभी हम बात करेंगी इसको फोटिलाजर रिक्वर्मेंट इसको आप nitrogen rich fertilizer दीजिए nitrogen rich fertilizer से क्या होगा कि आपके leaves का जो foliage और जो वारीएटल है leaves में वह सभी अच्छे से डेवलप होंगे और उसका maintain भी होगा तो आप मैं जेनरली इसको seaweed fertilizer liquid fertilizer देती हो आप वंसीने मन दे सकते हो बाट वंसीने मन कभी देना है winter चोड़के बाकी के दुने में आप वंसीने मन दे सकते हो जब यह plant growing stage में रहेगा तब देना है winter में इतना grow नहीं होता है तो winter होने के जैसा भी February में मैं इसको fertilizer देना चालू कर दूगे यह अभी मैंने recently one month के पहले लिया था तो इसको मैं अभी नहीं दूगी fertilizer इसको फोड़ा grow होनी दूगी उसके बाद मैं इसको fertilizer दूगी तो बस friends आज के लिए यही है hope आपको यह plants अच्छे लगे होंगे if you like my video please do subscribe to my channel and do share my videos friends thank you friends for all your support till now okay friends bye see you in the next video until then take care bye happy gardening